दोस्तों आज के इस video का टॉपिक है कि inverter का हम घर में कनेक्शन कैसे करते हैं कि हमारा रा पावर भी चलती रहे और पूरे घर में मतलब हमें अलग से wiring ना करवानी पड़े, जिससे कि हम हमारा जो खर्चा है वो बच जाए। हम उसी wiring में हम कैसे कनेक्शन कर दें inverter का, जिससे हमारा घर का जो कॉस्ट है inverter लगवाने का वो बच जाए और हमारी सारी ज़रूरतें पूरी हो जाएं। तो आइए देखते हैं। देखिए, अगर आपके घर में जो आप inverter आप लगवा रहे हो तो उसमें क्या होता है, आप जब भी देखेंगे तो उसमें इस तरह से तीन सॉकेट, उसमें तीन पिन वाला इस तरह से सॉकेट लगा हुआ होता है और इस तरह से दो लीडें हमारी निकली हुई होती हैं जो कि हमारे बैटरी बैंक से कनेक्टेड होती हैं। ठीक है, बैटरी से कनेक्टेड होती हैं, जिसमें से स्पष्ट रूप से लाल कलर का एक जो होती है रेड कलर की और एक होती है ब्लैक कलर की। तो जो रेड वाली होती है वो पॉजिटिव की होती है और ब्लैक वाली जो होती है वो नेगेटिव की तार होती है। तो इसमें जो नेगेटिव होता है वो ध्यानपूर्वक आप नेगेटिव में कनेक्ट कर दें और जो लाल वाला है उसको आप ध्यानपूर्वक लाल में कनेक्ट कर दें। अब इससे क्या होगा, जैसे ही आप कनेक्ट करेंगे और इसमें से एक तार निकलेगा जो हमारे जो हमारा जो घर का रा पावर होता है, जो इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई होती है वहाँ पर होता है। तो इसमें ले जा करके आप इस तरह से कनेक्ट कर दें। इससे क्या होगा कि जैसे आप इसमें टॉप लगाएंगे सीधे सप्लाई आएगी inverter में, inverter से जो डीसी निकलेगा वो सीधे आ जाएगा बैटरी में, बैटरी हमारी चार्ज हो जाएगी। अब क्या होता है कि अब आपको inverter का कनेक्शन करना है, तो inverter connection कैसे करेंगे, बहुत ही सिंपल inverter connection होता है दोस्तों, पूरी video के साथ बने रहिएगा, अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। देखिए, अब आपको ये चीज़ तो आपने कर दी, ठीक। अब इसके बाद आपको घर की पावर को कनेक्ट करना है inverter के साथ में, तो उसके लिए करना क्या पड़ेगा, बहुत ही सिंपल तरीका है। जो आप देखिए, आपके घर में जो मेन बोर्ड इस तरह से लगा हुआ होगा, डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड लगा हुआ हो, ठीक है, उसमें आप कनेक्शन जा करके आप कर सकते हैं। उसमें क्या है कि देख लीजिए, आपकी जो पावर सप्लाई, इसमें दो दो प्रकार के पॉइंट इसमें होते हैं, एक होता है पावर का और एक होता है नॉर्मल पॉइंट होता है हमारा, ठीक है। नॉर्मल पॉइंट होता है जिसमें से जो पावर होता है यह पंद्रह एम्पियर के लिए होता है और जो नॉर्मल होता है हमारा वह हमारा पाँच एम्पियर के लिए यूज होता है। अब इस पाँच एम्पियर में हमारा जो पंखा है, ट्यूबलाइट है, ये सारी चीज़ें चलती हैं। और पावर में हमारा जो चलता है वह एसी चलता है, प्रेस है, ठीक है, फ्रिज है, ये सब चीज़ें हमारी मेन पावर में चलती हैं जो कि पंद्रह एम्पियर के सॉकेट चलती हैं। तो जब भी आप कभी भी inverter लगवाएं तो अगर आपने पहले से wiring करा रखी है तो कोई बात ही नहीं है। अभी यदि आप wiring करवाने जा रहे हैं तो उस कंडीशन के लिए आप उसकी सेपरेट एक wiring करवा लें। तो अगर आपने पहले से ही wiring करा रखी है तो उस कंडीशन में आप क्या करें कि ये जो पंद्रह एम्पियर वाला जो ये आपका है, इस इस पोर्शन को आप एकदम अलग कर दें, क्योंकि इसकी चूंकि आपका जो मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड होगा उसमें इसके लिए एमसीबी अलग होगी, ठीक है। और इसकी जो होगी, जो आपके घर की मेन में जो पंखा, ट्यूबलाइट, इन सब के लिए जो आपके डोमेस्टिक बोर्ड में जो आ रहा होगा उसके लिए अलग होगी। तो उसमें आप क्या करें कि उसकी जो इनपुट सप्लाई है, ठीक है, जो हमारी इसमें जो एमसीबी लगी हुई होती है ना, इस तरह से हमारी एमसीबी लगी हुई होती है, ठीक है, इस तरह से, तो इसकी जो इनपुट सप्लाई है उसको आप निकाल दें।
ठीक, इसकी इनपुट सप्लाई आपने निकाल दिया और इसके बाद यह जो फेस का तार है वो ले जा करके आप इस तरह से लगा दें और इन तीनों को इस तरह से शॉर्ट कर दें। ठीक है, मतलब जो इनपुट सप्लाई आप ध्यान रखिएगा, इनपुट सप्लाई आप निकाल दें और इसके फेस को ले जा करके आप यहाँ पर लगा दें और ये आउटपुट वाला जो है वो आप उसी तरह से जाने दें। बस आपको इतना केवल करना है कि जो इनपुट सप्लाई है वह आप मेन पावर वाली निकाल दें, बाहर अलग कर दें, जो आपकी एमसीबी है वहाँ पे आप निकाल दें और यह जो inverter वाला तार है आप एक आप इस और इसका जो न्यूट्रल वाला तार है वो भी आप ले जा करके यहाँ पे लगा दें। इन फेस और न्यूट्रल दोनों यहाँ पर, मतलब दोनों का लिंक जो है न्यूट्रल के जो वहाँ पे जो आपका जो तार आए होंगे वो दोनों के न्यूट्रल और फेस दोनों के आए होंगे, चूँकि डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड है, मेन आपका डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड है, तो वहाँ पर दोनों तार आए हुए होंगे। तो आप पावर वाला छोड़ करके inverter का फेस और न्यूट्रल, न्यूट्रल तो ला करके आप लगा दें, एक के साथ लूप कर दें। ठीक है, उसके बाद जो आपका फेस वाला तार है वो एम, जो हमारी एमसीबी है, जो नॉर्मल वाली एमसीबी है, जो हमारे बोर्डों की सप्लाई दे रही है, वहाँ पर आप ला करके सीधे इनपुट जो सप्लाई है हमारे पावर की, उसको आप निकाल करके मेन जो inverter का वाला तार है फेस वाला, वो ला करके आप यहाँ पे कनेक्ट कर दें। बस उसके बाद आउटपुट सप्लाई जैसे जा रही है वैसे जाने दें। आप आउटपुट को मत डिस्टर्ब करिए, केवल इनपुट को आप चेंज कर दीजिएगा, उसको हटा करके आप मेन पावर की जगह पे inverter की सप्लाई आप लगा दीजिएगा। बस आपको कुछ नहीं करना है। अब जैसे ही आपकी इसमें क्या होगा कि आपको wiring का खर्चा बच जाएगा और जैसे ही आपकी पावर कट होगी तुरंत inverter की सप्लाई पास होगी और तुरंत आकर के इसके इनपुट में आ जाएगी। जो हमारा मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड है वहाँ से आउटपुट निकलेगा, आपके घर के पंखे उंखे सब कुछ चला देगा। ध्यान रखिएगा, एक चीज़ और इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि पावर का न्यूट्रल और नॉर्मल का न्यूट्रल अलग अलग कर दीजिएगा, ऐसा ना हो कि दोनों न्यूट्रल कहीं पर मैच हो रहे हों। ठीक है, नॉर्मली ये हो जाता है कि न्यूट्रल सबका कॉमन होता है, तो अगर न्यूट्रल कॉमन हो रहा है तो उस कंडीशन पर आप एक ही तार लेके जाएं तो ज़्यादा ठीक रहेगा। और नॉर्मली अगर ऐसा नहीं है, आपके यहाँ पर पूरा न्यूट्रल एक जगह पे आया हुआ है, तो आप रॉ पावर का अलग कर लीजिए, मतलब जो मेन पावर का है वो अलग कर लीजिए और नॉर्मल न्यूट्रल जो हमारा उसको आप अलग कर लीजिए। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ये बहुत आ, मतलब थोड़ा सा अलग चीज़ है कि दोनों के न्यूट्रलों को आप अलग कर लें, क्योंकि रिटर्निंग पाथ नहीं तो बनने लगेगा तो आपकी inverter में प्रॉब्लम आ जाएगी। तो ये चीज़ का ध्यान रखिएगा, ठीक है। और अगर आप कहते हैं कि कमेंट करते हैं कि पूरे inverter की wiring आप कैसे कैसे करते हैं, तो अगर आप कमेंट करेंगे तो उस पर मैं वीडियो बना दूंगा। तो मुझे उम्मीद है कि आपकी ये समझ में आ गया होगा कि कम से कम खर्च में inverter की wiring हम कैसे करें। तो अगर दोस्तों video अच्छा लगा हो तो video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। और इस video संबंधित अगर आपके मन में कोई क्वेरी है, कोई कन्फ्यूज़न है तो उसको भी कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। तो मिलते हैं नए video के साथ। नमस्कार दोस्तों।